किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल Smart Agriculture में। इस वीडियो में हम तीन, चार और 5 जुलाई के मध्यप्रदेश के मौसम के बारे में बात करेंगे। किसान भाइयों, इस समय पर पूरे मध्यप्रदेश में मानसून एक्टिव हो चुका है, जिसकी वजह से पिछले 24 घंटों के दौरान प्रदेश के शहडोल, ग्वालियर एवं उज्जैन संभाग के जिलों में अनेक स्थानों पर, जबलपुर, सागर, भोपाल, नर्मदापुरम एवं चंबल संभाग के जिलों में कुछ स्थानों पर तथा इंदौर संभाग के जिलों में कहीं कहीं पर वर्षा दर्ज की गई। और किसान भाइयों, मौसम विभाग के अनुसार तीन और चार जुलाई के दौरान भी प्रदेश के कई क्षेत्रों में जोरदार बारिश होने की संभावना है। तो इस वीडियो में हम आगे विस्तार से तीन, चार और 5 जुलाई के मध्यप्रदेश के मौसम के बारे में बात करेंगे। हम एक एक जिलों के अनुसार मौसम की स्पेशल बात करेंगे कि कौन कौन से जिलों में बारिश होगी और कौन कौन से जिलों का मौसम शुष्क बना रहेगा। तो इसकी पूरी जानकारी के लिए आप वीडियो को बिना स्किप के अंत तक जरूर देखिए और आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो नीचे दिए गए लाल अक्षरों के सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कर दीजिए और उसके पास में जो घंटी का निशान आया है उसे भी ज़रूर दबा दीजिए ताकि हम जैसे नया वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। किसान भाइयों, अब अगर मध्यप्रदेश के मौसम के बारे में बात करें तो मौसम केंद्र भोपाल के अनुसार 3 जुलाई के दौरान प्रदेश के रीवा, सतना, सीधी, सिंगरौली, उमरिया, शहडोल और अनूपपुर इन जिलों के अधिकतर स्थानों पर गरज चमक के साथ बौछारें गिरेगी। इसके अलावा इन जिलों के कुछ स्थानों पर मध्यम से भारी बारिश होने की भी संभावना है। इसके अलावा प्रदेश के कटनी, छिंदवाड़ा, सिवनी, सागर, छतरपुर, भोपाल, रायसेन, राजगढ़, सीहोर, विदिशा, हरदा, नर्मदापुरम, बैतूल, भिंड, मुरैना, श्योपुर, डिंडोरी, जबलपुर, बालाघाट, नरसिंहपुर, देवास, खंडवा, शाजापुर और गुना इन जिलों में भी कहीं कहीं पर गरज चमक के साथ बिजली गिरने की संभावना है। तो कुछ स्थानों पर अच्छी बरसात देखने को मिलेगी। किसान भाइयों, अगर ओवरऑल मध्यप्रदेश के मौसम के बारे में बात करें तो तीन और 4 जुलाई के दौरान प्रदेश के पश्चिमी जिलों में बारिश की इंटेंसिटी थोड़ी कम रहेगी, लेकिन प्रदेश के पूर्वी जिलों में बारिश ज़्यादा होगी। तो यह थी मध्यप्रदेश के Mosam ki jankari. आप प्रदेश के कौन से ज़िले से बिलोंग करते हैं और अभी आपके ज़िले में मौसम की क्या स्थिति है, कमेंट करके अवश्य बताइए। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।